नमस्कार दर्शकों, मैं Dr Sachin Chittawar, मैं एक Thyroid रोग विशेषज्ञ हूँ। आज मैं आपके समक्ष Hypothyroidism क्या बीमारी है इसके बारे में बात करने के लिए उपस्थित हुआ हूँ। Hypothyroidism एक ऐसी बीमारी है जो कि हमारे गले में एक ग्रंथि होती है Thyroid, उसके काम न करने की स्थिति में इस ग्रंथि से जो हार्मोन बनते हैं जिनको हम कहते हैं टी थ्री और टी फोर, इसकी कमी होने लगती है शरीर में और इसलिए आपकी मास्टर ग्रंथि, सभी को मालूम होगा कि पिट्यूटरी नाम की मास्टर ग्रंथि होती है, वहाँ से टी एस एच नाम का हार्मोन खूब सारा बनने लगता है। तो जब ये स्थिति बनती है, जब टी थ्री और टी फोर कम हो जाता है और टी एस एच बढ़ जाता है, तो हम इसको Hypothyroidism कहते हैं। यह बीमारी सामान्यतः बहुत कॉमन है, सौ में से दस लोगों को हो रही है और प्रायः इनमें से दस जिन लोगों को Hypothyroidism होती है उसमें आठ महिलाएं होती हैं। तो ये एक तरह की बात हो गई, एक तरह से जुमले की तरह हो गया है कि जब भी किसी को मोटापा होने लगता है तो लोग बोलते हैं Thyroid की जांच करवा लीजिए। क्या कारण है कि ये बीमारियां हमारे बीच में बढ़ती जा रही हैं? तो दोस्तों, जब आयोडीन सॉल्ट में आयोडीनाइजेशन हो गया, जब सॉल्ट में आयोडीन मिलाने की बात आई दो हज़ार छह के पहले तक आयोडीन नामक अम्ल की कमी के कारण Hypothyroidism की बीमारी होती थी, जब घेंगा बन जाता था गर्दन में और आयोडीन की डेफिशिएंसी के कारण Thyroid हार्मोन की कमी हो जाती थी। अब दो हज़ार छह के बाद से आयोडीन डेफिशिएंसी एक बहुत बड़ा कारण नहीं है, फिर भी ये कारण है। हिमालय के तराई वाले इलाकों में आज भी एक मुख्य कारण है। आजकल शरीर के अंग शरीर को बाहरी समझने लगते हैं, जैसे आपके सफ़ेद कण होते हैं ना शरीर में, जो कि अगर कोई भी कीटाणु आता है तो वो उसे ख़त्म कर देते हैं। पर ये जब सफ़ेद कण शरीर के अंगों को ही बाहरी समझ लेते हैं और शरीर के अंगों को ही ख़त्म करने लगते हैं तो इसको हम ऑटो इम्यूनिटी कहते हैं। तो इस ऑटो इम्यून प्रॉब्लम के कारण Thyroid ग्रंथि को नुकसान पहुंचता है और वो काम करना बंद कर देती है। तो एक ये बहुत बड़ा कारण है Hypothyroidism का। कई बार हम गर्दन की सर्जरी होती है, गर्दन की सिकाई होती है, Thyroid ऑपरेशन करके किसी कारणवश निकालना पड़ता है, तब भी हमें Hypothyroidism की बीमारी हो जाती है। तो क्या लक्षण होते हैं जिससे अपने को पता चले कि ये बीमारी हमें हो सकती है? कई बार क्या होता है कि लोग देखते हैं कि उनका थोड़ा सा वजन बढ़ गया है, चेहरा भारी भारी लगने लगता है, फूला फूला लगने लगता है, चमड़ी सूखने लगती है और ग्रंथि बढ़ने लगती है, जिसको हम घेंगा कहते हैं, इंग्लिश में उसको goitre बोला जाता है। इसके अलावा हमारे सभी कार्यकलाप करना स्लोइंग हो जाते हैं, स्लोइंग ऑफ एक्शंस, मतलब हम चाह कर भी बहुत शिथिल हो जाते हैं, हमें डिप्रेशन जैसा महसूस होने लगता है, हमारे बाल झड़ने लगते हैं, महिलाओं के पीरियड्स भी कई बार इरेगुलर हो जाते हैं। तब हमें यह संशय होता है कि नकारात्मक विचार आ रहे हैं और कई बार महिलाओं को कंसीव करने में भी प्रॉब्लम आने लगती है, जिसको हम इनफर्टिलिटी कहते हैं। तब हमारे डॉक्टर जांच कराते हैं और Thyroid हार्मोन की कमी निकलती है। तो ये लक्षण बहुत कॉमन नहीं है, ये लक्षण ऐसे नहीं है, ये बहुत अन्य बीमारियों में भी हो सकते हैं, इसलिए एक अच्छे डॉक्टर ने ही diagnosis बनाना चाहिए। अब diagnosis कैसे हो, इसके लिए Thyroid की जो जांच है, टी फोर और टी एस एच की जांच, वो हर जगह आजकल उपलब्ध है। ये बहुत अच्छी बात है और बहुत ही सस्ती और अच्छी जांच है, हर जगह उपलब्ध है। अच्छी जगह से जांच कराइए और अपने एक Thyroid रोग विशेषज्ञ जो कि हार्मोन के डॉक्टर होते हैं, जिनको हम एंडोक्राइनोलॉजिस्ट कहते हैं, उन्हें जाकर दिखाइए।
अब बात आती है कि क्या ये इसका इलाज संभव है? हमेशा इंडिया में कोई भी बीमारी होती है तो हम चाहते हैं कि जड़ से मिट जाए बीमारी, पूरी तरह से ठीक हो जाए और हमें कभी भी डॉक्टर के पास ना जाना पड़े। ये मनोवृत्ति हमेशा हमारे मन में होती है। तो मैं दोस्तों हमेशा ये कहूँगा कि Thyroid हार्मोन के लिए जो दवा हम देते हैं वो Thyroid हार्मोन ही होता है जो आपकी ग्रंथि बनाती है। साइंस का ये कमाल है कि वो एक छोटी सी गोली के रूप में उपलब्ध है जो 50 पैसे से भी कम कीमत में उपलब्ध है और जिसमें कोई स्वाद भी बुरा नहीं है और कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। तो हमेशा मैं अपने मरीजों को बताता हूँ कि आपको इतना सरल इलाज उपलब्ध है, आप गोली खाते हैं, Thyroid बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है और जीवन के अंत तक आपको वो गोली खानी होती है और डॉक्टर के पास भी जब Thyroid नॉर्मल चलता है तो साल में एक ही बार जाना पड़ता है। तो ये बीमारी जड़ से मिटाने जैसा ही है। खाने में अगर आप नमक लेंगे तो आप अपने नमक को कम नहीं कर सकते, अपने स्वादानुसार नमक आपको लेना ही होगा। अगर घर में खाने में कम नमक डला है तो आप बाहर से नमक डालते हैं ताकि स्वादिष्ट भोजन लगे और वो स्वाद कभी बदलता नहीं। तो वैसे ही Thyroid हार्मोन का है, ये एक नमक की तरह है, आपकी जो कमी है उसको हम दूर कर रहे हैं, पोषण कर रहे हैं, हम इलाज नहीं कर रहे आपका। फिर आप जब ये इलाज चालू होता है तो दो महीने के बाद हम जांच करवाते हैं, रिपोर्ट नॉर्मल आती है तो हम मरीजों को बोलते हैं कि भाई अब बराबर दवा खाइए और साल में एक बार दिखाइए। अब बात आती है कि गोली किस प्रकार खानी चाहिए। देखिए, गोली के बारे में बहुत सारी भ्रांतियां हैं, तो आपको बिल्कुल स्पष्ट होना चाहिए कि आप सुबह उठिए, जैसे ही आंख खुले एक गिलास पानी लीजिए और गोली लीजिए उसके साथ, और फिर आप अपनी दिनचर्या में लग जाइए, ब्रश करिए, टॉयलेट वगैरह जाइए, तो जिससे अपने आप आपका आधा घंटे का अंतर, आधा घंटे से 45 मिनट का अंतर दवा और चाय नाश्ते में होगा। किसी दिन होता है, कभी शुरुआती दौर में ऐसा हो सकता है कि चाय नाश्ते के बाद याद आए कि आज गोली नहीं खाई, तो फिर क्या करना चाहिए? तब मैं ये कहता हूँ कि आप ये गोली दूसरे दिन इकट्ठे दो गोलियां खाइए। तो दोस्तों, दो गोलियां खाने से आपको कोई नुकसान नहीं होगा, आपका Thyroid हार्मोन नॉर्मल रहेगा। गोली हमेशा बोतल में आती है तो आप उसको बंद करके रखिए। नमी वाले मौसम में अगर खुला छोड़ देंगे तो गोलियां खराब हो जाएगी, क्योंकि थोड़ी हाइग्रोस्कोपिक गोलियां होती हैं। रात का खाना 10 बजे से पहले ख़त्म करिए। बहुत लोगों को देर रात जगने की आदत होती है, स्टूडेंट्स हैं तो पढ़ाई के लिए जगते हैं, और कुछ महिलाओं को भी जगना पड़ता है क्योंकि उनके पति बिजनेस वाले हैं, वो 11-12 बजे लौट के आते हैं। तो उनको हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि भोजन लेने के बाद केवल पानी ले सकते हैं, आप किसी भी प्रकार का खाद्य पदार्थ नहीं ले सकते। इंडिया में 10 लोगों की बातें होती हैं, 10 तरह की सलाह मिलती है, कोई ना कोई कुछ ना कुछ आपको बातें बताता रहता है। तो उस समय मेरी हमेशा सलाह है कि अगर आप एक योग्य Thyroid के डॉक्टर को दिखा रहे हैं तो किसी से भी Thyroid की बीमारी के संबंधित में सलाह मत लीजिए, ना सोशल मीडिया से लीजिए, ना कहीं से अधकचरा ज्ञान नहीं लेना चाहिए, क्योंकि लोग बोलेंगे पत्ता गोभी मत खाइए, फूल गोभी मत खाइए, या गोभी फैमिली की कुछ और सब्जियां मत खाइए। कुछ लोग बोलेंगे सोयाबीन मत खाइए, कुछ लोग बोलेंगे टमाटर मत खाइए, दूध से बनी हुई चीज़ मत लीजिए। तो मैं हमेशा ये कहता हूँ कि आपको Thyroid की बीमारी है, जब तक आपके डॉक्टर ने सलाह नहीं दिया है तब तक आप सभी चीज़ों का सेवन भरपूर कर सकते हैं। सलाह लेने का परहेज करें, दवा छोड़ने का परहेज करें, पर दवाइयाँ आपको नियमित लेनी है। लाखों में एक आध पेशेंट होते हैं जहाँ पे हमें घेंगा बनने के कारण ये goitrogens कहलाते हैं, जिनको हम मना करते हैं Thyroid में खाने के लिए। उनको अगर कोई बात रहती है तो उनको हम बोलते हैं कि आप ये खाद्य पदार्थ अवॉइड करें, पर ये सारे मरीजों के लिए सलाह नहीं होती। इसलिए जब तक डॉक्टर ने सलाह नहीं दी है आपको सभी चीज़ों का सेवन करना चाहिए। अब बात आती है तो आप बराबर दवा खाइए, आधे घंटे का अंतर रखिए, खाली पेट दवा लीजिए और जब दवा छूट जाए तो दूसरे दिन दो गोलियां खाइए और रेगुलर फॉलोअप पे रहिए। आपके किसी अच्छे Thyroid रोग विशेषज्ञ जो कि एंडोक्राइनोलॉजिस्ट नामक डॉक्टर होते हैं, उनको अपने शहर में दिखाइए। आशा करता हूं कि आपको ये जानकारी लाभ करेगी और इसको आपको अगर वीडियो पसंद आता है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में शेयर करिए ताकि यह ज्ञान फैल सके। धन्यवाद।